ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। दोस्तों, शास्त्रों और पुराणों में गाय को पूजनीय स्थान दिया गया है। यही कारण है कि गाय को gaumata कहकर पुकारा जाता है। प्राणी जगत का गाय ही एकमात्र पशु है जिसमें तैंतीस हजार देवी देवताओं का निवास होता है। गाय का दूध जितना अधिक सर्वार्थक है उतना ही शायद किसी पशु का दूध लाभदायक है। इसके अतिरिक्त गाय के पंचगव्य का भी विशेष है। धार्मिक पूजा में पंचगव्य का प्रयोग किया जाता है। इतना ही नहीं, गौमूत्र और गोबर से विभिन्न प्रकार के कीटनाशक का प्रयोग होता है। दोस्तों, सनातन धर्म में गाय को लक्ष्मी स्वरूप माना गया है, इसलिए ऐसा कहा जाता है कि गाय की सेवा करने से घर परिवार सुखी प्रसन्न रहता है। हिंदू मान्यता के अनुसार जिस घर में गाय की सेवा निर्यात भाव से की जाती है उस घर में सदैव लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। इस दिन घर में गाय की सेवा होती है। जिस घर में गाय की सेवा होती है वहां अचानक किसी भी प्रकार की विधि विघ्न बाधाएं नहीं आती हैं। दोस्तों, शरीर शहरी विवेश के कारण गाय को पालना संभव नहीं होता है, लेकिन इससे जुड़ी कुछ मान्यताओं का पालन लोग अवश्य ही करते हैं। शास्त्रीय मान्यता के अनुसार शहरों में गाय को रोटी खिलाई जाती है, लेकिन आजकल गाय को रोटी खिलाने का प्रचलन बदल गया है। बदलते प्रचलन में कोई बार जुड़ी भूल हो जाती है जो बेहद अशुभ होती है। नित्य गाय को रोटी खिलाने से हर एक दृष्टिकोण का शुभ माना जाता है, लेकिन आजकल इसका तरीका बदल गया है जो कि बेहद अशुभ माना जाता है। शास्त्रों के अनुसार गाय को रोटी खिलाने के कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। प्राय लोग गाय को रोटी तो रखते हैं, लेकिन गाय को समय से इसे खिला देते हैं। कई बातों का गाय को नियमित रखी गई रोटियां तीन दिन के बाद खिलाई जाती हैं। गाय के लिए रखी गई रोटी को जब कुछ दिनों तक अंतराल के बाद खिलाई जाती हैं तो ऐसी स्थिति में घर बहदाली दुख और विपत्तियां आ जाती हैं। दोस्तों, ऐसे स्थिति में यदि सदैव ध्यान रखना चाहिए कि गाय को रोटी खिलाने समय किसी भी प्रकार की भूल ना हो सके और गाय को कभी भी बासी रोटी नहीं खिलानी चाहिए। साथ ही यह भी ध्यान रखना चाहिए कि गाय को बासी रोटी खिलाना उनका अपमान मानना होता है। गाय का अपमान करना परिवार में विपत्ति लाता है। इसलिए यदि आप भी ऐसा काम करते हैं तो आज ही आदत को बदल ले और अपने जीवन को सुधार ले। दोस्तों, क्योंकि जिस गाय को ऐसा किया जाता है, जिस गाय को बासी रोटी खिलाई जाती है, वह गाय अपना अपमान मानती है उस कार्य को। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें।